जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 11 मई और 12 मई 2022 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या होंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा और इन सभी चीजों का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो पहले 11 मई के बारे में जान लेते हैं। 11 मई बुधवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि है, पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा और चंद्रमा की स्थिति जो है वो सिंह राशि में होगी। योग व्याघात नाम का योग बनेगा और साथ में रवि योग भी बनेगा। सूर्य मेष राशि भरणी नक्षत्र में है, लेकिन शाम को सूर्य के नक्षत्र का भी परिवर्तन है। सूर्य भरणी नक्षत्र से निकलकर कृतिका नक्षत्र में प्रवेश करेंगे और अभिजीत मुहूर्त इस दिन कुछ नहीं है। 12 मई का दिन ये गुरुवार का दिन है, बहुत ही उत्तम दिन है। शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि जिसको मोहिनी एकादशी कहते हैं, उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है, हर्षण नाम का योग बन रहा है। चंद्रमा राशि बदलकर कन्या राशि में आ चुके हैं और सूर्य मेष राशि कृतिका नक्षत्र में है। इसके अलावा इस दिन रवि योग भी बनेगा पूरा दिन और अभिजीत मुहूर्त होगा सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। तो ये हो गई ग्रहों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे ये जो दो दिन है ये सिंह राशि के लोगों के लिए कैसे रहेंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा दो भावों में है, पहला आपके लगन में, दूसरा आपके धन भाव यानी द्वितीय भाव में विराजमान है। तो पहले हम 11 मई के बारे में जान लेते हैं। 11 मई का दिन आपके लिए कैसा रहेगा। चंद्रमा आपकी लगन में विराजमान है तो सबसे अधिक जो प्रभाव है वो आपके व्यक्तित्व पर होता है। इस दिन अपनी खुशियों को दूसरों के साथ साझा करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और आपकी सेहत भी बहुत ही ज्यादा बेहतर होगी। यानी सेहत अच्छी होगी तो आपके सभी कामकाज भी अच्छे तरीके से होंगे, आपका कामकाज में मन भी लगेगा, जिन कामों को आप पूरा करना चाहते थे उन पर आप ध्यान दे पाएंगे। लेकिन साथ में आपको ख्याल रखना होगा कि सेहत को नज़रअंदाज नहीं करना है। कोई ऐसी एक्टिविटी या कोई ऐसी चीज़ें, खान पान में ऐसी चीज़ें यूज़ नहीं करनी है जो आपकी सेहत पर प्रभाव डालें। वित्तीय स्थिति ठीक ठाक रहेगी। आपका जो स्वभाव है वो काफ़ी हंसी खुशी भरा होगा, मजाकिया स्वभाव होगा जो आपके चारों तरफ के वातावरण को खुशनुमा बना देगा।
आज आप, आपके प्रिय का मूड कुछ उखड़ा उखड़ा हो सकता है, इसीलिए उनके साथ अपने रवैये पर थोड़ा सा लगाम लगा कर रखनी है और साथ में अपने जो दोस्तों के साथ है वहाँ भी आपको थोड़ा सा कंट्रोल करना है, उनके साथ किसी भी तरह की बहसबाजी में नहीं पड़ना है। कार्यक्षेत्र में स्थितियाँ आपके पक्ष में है, ग्रहों की स्थितियाँ कामकाज में अच्छे योग बना रही हैं। अगर आप यात्रा करते हैं तो यात्रा करना भी आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अगर यात्राओं से जुड़ा कोई काम करते हैं तो वहाँ भी अच्छी स्थितियाँ बन रही हैं, अच्छे डील हो सकती हैं, लाभ के अच्छे योग बनते हुए दिख रहे हैं। आप योजना बनाकर खर्च करें, योजना बनाकर अगर कामकाज करेंगे, किसी चीज को सुव्यवस्थित ढंग से करेंगे तो अच्छा रहेगा। रिश्तों में मधुरता रहेगी, शुभ कार्य होंगे घर परिवार में और आप हर तरह के शुभ कार्यों में रुचि भी लेंगे। आप कोई आज ऐसे काम कर सकते हैं जो आप काफी दिनों से करना चाहते थे, जो काफी रोमांच से भरे होंगे। जीवन साथी के साथ शाम को किसी धार्मिक स्थान पर भी जा सकते हैं, जहाँ जाकर आपको सुकून मिलेगा। और कुछ कामों में व्यापार करते हैं तो आपको खास तौर से अपने स्वभाव पर, गुस्से पर थोड़ा काबू रखना होगा, क्योंकि आपका जो एग्रेसिव स्वभाव है, जो बीच-बीच में कई कामों को बिगाड़ देता है, तो उसको आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। कोई डील अगर आप लेने जा रहे हैं, डील फाइनल करने जा रहे हैं, तो ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। बाकी आज आपके रिश्तेदारों के साथ भी अच्छी स्थिति होगी। जितनी आपको उम्मीद थी उससे ज़्यादा बढ़िया दिन रहेगा। प्रेम जीवन में किसी तीसरे की बातों में ना आए, किसी तीसरे को हस्तक्षेप ना करने दें, उसका भी ध्यान रखें। और स्टूडेंट्स की अगर देखें तो स्टूडेंट्स के लिए दिन जो है वो ठीक-ठाक रहने वाला है। बहुत अच्छा नहीं कह सकते, लेकिन ठीक-ठाक ज़रूर रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां दिखाई दे रही हैं और साथ में आ, कुछ आलस की वजह से भी आज आपका दिन वो बर्बाद भी हो सकता है। तो थोड़ा सा आपको मेडिटेशन, योग आदि ये ज़रूर करने चाहिए ताकि खुद को आप फिट रख सकें, खुद को आप तंदुरुस्त रख सकें। तो इसकी तरफ आपको विशेष रूप से ख्याल रखना है। अब धन संपत्ति की बात करें तो धन संपत्ति के मामले में दिन जो है वो सामान्य बना हुआ है, लेकिन पारिवारिक स्थितियों के लिए सबसे उपयुक्त दिन ये साबित होगा। अब हम बात करेंगे 12 मई के बारे में। एक तो 12 मई का दिन एकादशी का दिन है और इस एकादशी को मोहिनी एकादशी कहते हैं। इस एकादशी के दिन सबसे जो शुभ चीज है वो ये है कि गुरुवार के दिन है। गुरुवार का दिन भगवान विष्णु को समर्पित होता है और भगवान विष्णु का ही पूजा का ये दिन होता है मोहिनी एकादशी। 11 मई की शाम से शुरू होगी, 12 मई की शाम तक रहेगी और पारण इसका 12 मई, 12 मई की तेरह मई की सुबह को रहेगा इस मोहिनी एकादशी का। अब इस दिन भगवान विष्णु ने मोहिनी रूप धारण किया था। आप इस दिन कथा ज़रूर सुने ये एकादशी की, मोहिनी एकादशी की, क्योंकि इस कथा को सुनने से आपको हज़ार गायों के दान के बराबर पुण्य मिलता है और ये कथा बहुत ही उत्तम मानी जाती है। सुबह को भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी की आराधना भी करें और पूरे दिन मन ही मन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करते रहें। इस एकादशी का जो प्रभाव है वो आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। और साथ में माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद। जहाँ तक राशिफल की बात है तो चंद्रमा ने राशि बदल ली है। चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में आ गए हैं, जो वाणी का भाव है, धर्म का है और साथ में धन का भी है। आर्थिक तौर पर आपका सुधार होगा। काफ़ी लंबे समय से अगर आपके कुछ बिल पेंडिंग पड़े हुए थे तो उन बिल्स को आप भर सकते हैं। आर्थिक स्थिति अच्छी दिखेगी। पिता का जो बर्ताव है वो थोड़ा सा रूखा रह सकता है, लेकिन आप हर तरह के हालात को नियंत्रित कर सकते हैं। रोमांस के का समय मिलेगा आपको और कुछ छोटे मोटे जो मतभेद थे उनको भी दूर कर पाएँगे। आज आपका दिन बढ़िया प्रदर्शन के लिए खास होगा। खास कामों के लिए भी आज आपका दिन रहने वाला है। गृहस्थ जीवन में स्थितियाँ अच्छी रहेंगी। कुछ रिश्तों में अगर आप सुधार करना चाहते थे तो अपने रिश्तों में भी सुधार कर पाएँगे। आज शांत रहकर कुछ कामों को करने की ज़रूरत होगी। बहुत अधिक प्रतिक्रिया ना देकर सिर्फ़ अपने कामों पर ध्यान दें। भावनात्मक रूप से, मानसिक रूप से स्थितियाँ ठीक रहेंगी और शाम को तीन बजे से साढ़े चार बजे तक का जो समय है वो आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा। इस समय में आप अपने अगर कोई भी शुभ अच्छे कार्य है उनको कर सकते हैं, महत्वपूर्ण कार्य हैं। और गुस्से पर इस दिन भी कंट्रोल करना होगा। साथ में किसी उच्च अधिकारी के साथ अच्छी बॉन्डिंग रहेगी जो आपके कामकाज को आगे ले जाने में मदद करेगी। और स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा है क्योंकि कन्या राशि के चंद्रमा है और कन्या राशि के चंद्रमा आपकी मन को भी अच्छे तरह से नियंत्रित करेंगे, धर्म कर्म में भी आपकी रुचि को बढ़ाएँगे, आप अपने हर काम पर फोकस कर पाएँगे। तो कुल मिलाकर ये जो दिन है ये आपके लिए बहुत ही उत्तम रहने वाला है। तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।